हलो गाईज कैसे हैं आप सबी लोग तो आज हमना कट वर्क और लेस के साथ नेक का सबसे खुबसूरा डिजाइन बनाएंगे इस डिजाइन को मैं अपनी प्रिंटेड गुट्टी के लिए रेडी कर रही हूँ तो आप सबका जादा टाइम ना लेते हुए हम आज के इस डिजाइन को बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम अपने नेक कट करेंगे उसके लिए मैंने ये बुक रम लिए जिसे ऐसे मैंने डबल फोल्ड करके रख लिया है अब हम इस पे अपने नेक की डुमेंशन ड्रॉ कर लेते हैं तो सबसे पहले हम नेक की जड़ाई को माक करेंगे तो जड़ाई मुए यहाँ पे 253 इंच माक करंगी टोटल नेक की जड़ाई हमारे पास साथ इंच आ जाएगी तो 3.5 इंच को हमने ऐसे ही सीधा सीधा मार्ग कर लेना है तो नेकी गहराई ना ऐसे मैं सीधे में मार्ग करूंगी यहां से 14 इंच हम नेकी गहराई को मार्ग करेंगे तो नेक کے नीचे हमारा थोड़ा लंbene कट भी आएगा और cut से न ये neck हमारा सीधा V की shape में ही आएगा तो अब ही हम neck की shape यहां पर draw कर लेते हैं तो यहां से न इसकी चुड़ाई हम एक inch लेंगे total यहां से cut की जो चुड़ाई है न वो 2 inch आजाएगी तो 1 inch को हमने यहां पर ऐसे सीधा सीधा mark कर लेना है और यहां से न वी neck को ऐसे draw करना है सीधे में इस shape में आएगा हमारा ये neck तो neck हमारा ऐसे draw हो चुका है अब हमने बाहर शे एक्स्ट्रा बुक्रम लेनी हैं लगबग पॉना पॉना इंच तो वो हम ऐसे ही draw कर लेंगे अब हम इसे न अपनी marking के साथ साथ कट कर लेते हैं तो neck की cutting हमने ऐसे कर ली है और ये कुर्टी पे ready होने के बाद कुछ ऐसे आ जाएगा अब हमने न इसे extra fabric के उपर paste कर लेना है तो neck को हमने extra fabric के उपर paste कर लिया और तो इसे side से ऐसे fold भी कर लिया है अब हमने न इसे अपनी कुर्टी पे रखके पलट लेना है तो ये मेरी printed कुर्टी है कुर्टी को हमने ऐसे सीधा करके रखना है और neck को न इसके उपर ऐसे उलटा करके रखना है बिल्कुल center में रखेंगे सबसे पहले सेंटर में एक रफ्टिश उसके बाद बिल्कुल बुक्रम के किनारे किनारे सिलाई तो बुक्रम के साथ साथ हमने सिलाई लगा ली हैं अब हमने बीच वाले फैबरी को कट कर लेना है आध्याधे इंच का मार्जन लेते हुए ऐसे बीच वाले फैबरी को कट कर दिया अब हमने यहाँ पे चोटे-चोटे कट्स भी लगा लेने हैं और एक कटना हमने इसकोने में लगाना है और एक कट इसकोने में ऐसे तो कट्स हमारे लग चुके हैं अब हमने नेक को अंदर की तरफ पलट लेना है तो neck को ना हमने ऐसे पलट लिया है और इसे प्रेस कर लिया है अच्छे से अब हमने इसके अंदर अपना cutwork वाला pattern stitch करना है तो चलिए वो cut कर लेते हैं तो neck के बीच में से हमने ये जो extra bookrum cut की है ना इसे हमने फेंकना नहीं है इसी पे हमने अपने cutwork वाला pattern draw करना है तो यहां से इसकी चोड़ाई एक इंच है ना तो उपर की तरफ भी हमने एक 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 इंच को ना ऐसे ही mark कर लेना है बिल्कुल नीचे वाले के बराबर बराबर तो अब हमें ना इसी के बीच में अपना cutwork draw करना है तो उसके लिए ना हम बुक्रम का एक छोटा सा pattern cut करेंगे तो cutwork का pattern cut करने के लिए हमने एक बुक्रम का छोटा सा piece cut किया है ये डेड़ इंच ओड़ा है और एक इंच लंबा है इसे हमने ऐसे double fold कर लेना है और यहां पे ना जितना भी बड़ा आपको cutwork रखना है उतना आपने draw कर लेना है तो मैं अपने cutwork वाले pattern को ना ऐसे अपनी marking के साथ साथ cut करूँगी और ये कुछ ऐसे आ जाएगा ये देखिए अब हमने ना ऐसे आधे आधे इंच पे एक सीधा सीधा mark कर लेना है यहां पे कर लिया अब हमें इसी marking के उपर अपने cutwork वाले pattern को रखना और इसके बराबर बराबर ना बाहर की तरफ mark कर लेना है ऐसे ठीक है ना पस इसी के साथ साथ हमें pattern को रखते जाना और mark करते जाना है तो सारा cutwork हमने ऐसे draw कर लिया है अब हम इसे अपनी marking के साथ साथ कट कर लेते हैं तो ऐसे हमने अपने cutwork वाले pattern को cut कर लिया है और ये दो parts में आ जाएगा कुछ ऐसे इस तरीके से अब हमने इस pattern को कुड़ती के साथ जो plazo है ना उस वाले fabric के उपर paste कर लेना है तो इस तरीके से ना हमने इसे plazo pen वाले fabric के उपर paste कर लिया है अब हमने ना same इसके जितना ही एक और fabric लेना है बिल्कुल इसके जितना ही चोड़ा और इसके जितना ही लंबा ये वाले fabric को हमने सीधा रखना है और pattern वाले fabric को इसके उपर ऐसे उल्टा और यहां पे ना अपने कट वर्क के बिल्कुल किनारे किनारे पे सिला ही लगा लेनी है तो ऐसे हमने दोनों कट वर्क के ना किनारे किनारे पे सिला ही लगा ली है अब हमने ना यहां से दो दो पेर का extra margin लेना है और बाकी सारे extra fabric को trim कर लेना है इस तरीके से तो ऐसे हमने extra fabric को trim कर दिया है अब हमने ना इसमें एक एक cut भी लगा लेना है बिल्कुल इसके कोने कोने तक ये cut आपकी सिलाई तक लगे लेकिन ये धियान में रहे सिलाई ना कटे तो cuts भी हमारे यासे लग चुके हैं अब हमने ना इसे पलट लेना है इस तरीके से तो ऐसे हमने दोनों side के cut work को ना पलट के ऐसे press के साथ अच्छे से बिठा लेना है ये देखिए हमने दोनों cut work को ना press के साथ ऐसे ready कर लिया है अब हमने ना बाहर वाली side से भी आदे आदे लेंज का extra margin लेते हुए ना extra fabric को यहाँ से cut कर लेना है इस तरीके से तो बाहर से भी हमने extra fabric को ऐसे cut कर के ना इसे यहाँ से ना interlock कर लिया है ताकि finishing अच्छी आए तो चलिए अब हम इस पे ना एक lace stitch कर लेते हैं तो लेस भी मैं यहाँ पे ना cut work वाली ही यूज कर रही हूँ यह देखिए इस तरीके से ना हमने लेस को ऐसे अपने cut work के उपर रखना और यहाँ पे लेस की इसकी नारी को दबाते हुए सिला ही लगा लेनी है तो दोनों तरफ के cut work पे ना हमने यहाँ इसे लेस स्टिच कर ली है और देखिए कितना खूब सुराज पैटरन हमारा यह रेडी हुआ है तो अब हम इसे ना अपने नेक के नीचे रख के स्टिच करते हैं इस तरीके से ना हमने इसे नेक के नीचे ऐसे रखना है और लेस की किनारी को दबाते हुए यहां पे ना किनारी किसी ले लगा लेनी है तो गाइस ऐसे हमने दोनों तरफ कट वर्क वाले पैटरन को स्टिच कर लिया है अब हमने ना इस कट को बंद कर लेना है तो कट को बंद करने के लिए ना हम यहां पे सेम कुर्टी वाले फैब्रिक का यूज करेंगे और यहां से ना मैंने उपर से इससे डबल फोल्ड करके ना दोनों तरफ इंटरलॉक भी कर लिया है और इसकी चोड़ाई मैंने चार इंच रखी है ऐसे दिखिए और लंबाई में ना मैंने यह साथ-ाथ इंच लिया है अब हमने ना इसे इस तरीके से ऐसे गुर्टी के नीचे रखना है नेक के नीचे कट को बंद करते हुए और यहां पे ना दोनों तरफ कि नारी की सिलाई हमने लगा लेनी है ठीक उसी सिलाई के उपर जिससे हमने कट वर्क को स्टिच किया है तो गाइस नीचे की तरफ ना हमने ऐसे गुर्टी वाले सेम फैबरिक को स्टिच भी कर लिया है और देखिए कितना खुबसूरत नेक डिजाइन हमारा यह बनके तयार हुआ है यह नेक डिजाइन ना पाकिस्तानी सूट्स पे आजकल काफी ट्रेंडी है तो अभी मैं आपको अपनी पूरी कुर्टी रेडी करके भी दिखाती हूँ तो रेडी होने के बाद हमारा एक खुबसूरत पाकिस्तानी नेक डिजाइन कुछ ऐसे आ जाएगा तो आप भी यह वला नेक डिजाइन अपनी कुर्टी पे जरूर ट्राइ करें तो अगर आपको मेरे डिजाइन और मेरी वीडियो ची लगी हो तो इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो में मिलते हैं बाई बाई